दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने realme c35 के फ़ोन में मोबाइल डाटा लिमिट के ऑप्शन को ऑन कैसे करेंगे और आपके फ़ोन में already mobile data limit option on है तो उसको आप लोग ऑफ कैसे करेंगे। दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Uttar Pradesh में। दोस्तों, वीडियो के एंड तक बने रहेगा तभी आप लोगों को समझ में आएगा क्या सेटिंग कैसे करनी है। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। सबसे पहले हम अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करेंगे। तो यहाँ पे चलिए हम अपने फ़ोन को यहाँ पे सेटिंग को ओपन कर लेते हैं। फ़ोन में सेटिंग को ओपन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे SIM card and mobile data का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिम वन सिम टू जिससे भी आप लोग मोबाइल डाटा डाटा ऑपरेट करते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। और जस्ट लास्ट में आपको यहाँ पे डाटा यूजेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा। डाटा यूजेज के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मोबाइल डाटा यूजेज आप लोग क्लिक करके देख सकते हैं किस जो है ऐप से आपने कितना एमबी यूज किया है। और यहाँ पे मोबाइल डाटा लिमिट का ऑप्शन है, मोबाइल डाटा लिमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। मोबाइल डाटा लिमिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल डाटा लिमिट, चलिए आप लोगों को बता दे रहे हैं पूरे डिटेल में कैसे सेट करना होता है। यहाँ पे देख सकते हैं start date from data usage alert start, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे हमको वन कर देना है। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्ट डेट वन हो गया। और यहाँ पे यानी कि जो भी आपके फ़ोन में डाटा यूजेज जो लिमिट होती है उसको एक तारीख से ये जो है एडजस्ट करेगा। ओके गाइस, यहाँ पे हम वन कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे डेली जो है मोबाइल डाटा लिमिट का ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप जितना एमबी सेट करना चाहते हैं कर सकते हैं, जैसे एक जी बी पाँच सौ एम बी या जो है दस जी बी पाँच जी बी कुछ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक जी बी सेट कर दिया। डेली मोबाइल डाटा लिमिट जो है एक जी बी हो गई। ओके गाइस, अब इसके बाद यहाँ पे सेट मंथली डाटा लिमिट का ऑप्शन है। सेट मंथली डाटा लिमिट पर क्लिक करके आप लोग मंथली डाटा लिमिट सेट कर सकते हैं, यानी कि एक महीने में इतना जितना एम बी आप लोग यहाँ से सेट कर सकते हैं उतना एम बी खर्च होने के बाद ऑटोमेटिक आपका इंटरनेट बंद हो जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं सेट मंथली डाटा लिमिट पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हम थर्टी जी बी कर दे रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे थर्टी लिख रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे जो एम बी और जी बी चूज़ करने का ऑप्शन है तो यहाँ पे हम जी बी कर दे रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे राइट के सिंबल पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं मोबाइल डाटा लिमिट हो गई यहाँ पे तीस जी बी एक दिन की एक जी बी, तीस दिन की तीस जी बी। ओके गाइस, इसके बाद यहाँ पे सेट मंथली डाटा अलर्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप लोग यहाँ से अलर्ट सेट कर सकते हैं कि यानी आप जो है एक महीने में कितना एम बी यूज करने के बाद एक नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करके आप लोग जितना सेट करना चाहते हैं कर सकते हैं। जैसे कि पच्चीस जी बी अगर आप लोग कर सकते हैं तो यहाँ पे जैसे एक महीने में आप लोग यानी कि एक से एक तारीख से लेकर तीस तारीख तक जब आप लोग पच्चीस जी बी सेट पच्चीस जी बी अगर आप सेट किए हैं तो पच्चीस जी बी अगर जो यूज कर लेते हैं तो उतना एम बी यूज होने के बाद ऑटोमेटिक आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि आपने इतना एम बी यूज कर लिया।